बॉलीवुड के एक्शन सुपरस्टार यानी sunnydeol की फिल्म Gadar 2 को 11 अगस्त को सिनेमाघर में रिलीज किया गया था और इस फिल्म को आज 33 दिन पूरे हो चुके हैं और 34वें दिन के रनिंग में थिएटर्स में चल रही है। इस फिल्म को रिलीज हुए एक महीने से ज़्यादा का वक्त हो गया है और एक महीने इस फिल्म के सामने कई सारी बड़ी-बड़ी फिल्में रिलीज हुई है और फाइनली शाहरुख खान की फिल्म जवान को 7 सितंबर को रिलीज कर दिया गया है। फिर भी ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर अभी भी ठीक-ठाक कमाई कर रही है। तो आज हम बात करने वाले हैं फिल्म Gadar 2 के 33वें दिनों के इंडियन और world wide box office collection के बारे में और साथ ही साथ जानेंगे ये फिल्म अपने 34वें दिन बॉक्स ऑफिस पर कितने करोड़ की कमाई कर रही है और कौन-कौन से रिकॉर्ड आज ये फिल्म तोड़ रही है। तो सुपरस्टार sunnydeol की फिल्म Gadar 2 को लेकर ऑडियंस के बीच जबरदस्त क्रेज और हाइप देखने को मिल रहा था और ये फिल्म भी 11 अगस्त को रिलीज हुई थी। जी हाँ, ओ माय गॉड 2 और Gadar 2 इन दोनों फिल्मों के बीच क्लैश देखने को मिला। वाकई में Gadar 2 आते ही बॉक्स ऑफिस पर रिकॉर्ड बनाना शुरू किया। जी हाँ, फिल्म ने अभी तक कई सारे रिकॉर्ड अपने नाम कर लिए हैं। बाहुबली 2 का भी हिंदी वर्जन का लाइफ टाइम का कलेक्शन का भी रिकॉर्ड तोड़ दिया। तो वही कुछ ही दिनों में शायद ये फिल्म पठान का भी हिंदी वर्जन का लाइफ टाइम कलेक्शन का रिकॉर्ड भी कर सकती है। बता दें, फिल्म साल 2001 गदर एक प्रेम कथा दूसरा सीक्वल है। लगभग 22 सालों के बाद हमारे सामने सीक्वल आया है और फिल्म को अनिल शर्मा के डायरेक्शन में लगभग 80 करोड़ के स्मॉल बजट में बनाया गया, जिसमें सुपरस्टार sunnydeol के साथ हमें अमीषा पटेल और उत्कर्ष शर्मा मुख्य भूमिका में नजर आए। वही तीनों एक्टर्स के एक्टिंग और परफॉर्मेंस, वही कहानी और क्लाइमैक्स एकदम एडवांस लेवल की होने की वजह से इस फिल्म को ऑडियंस और क्रिएटिव दोनों की तरफ से पॉजिटिव रिस्पांस मिला और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर लगातार हिस्टोरिकल कलेक्शन करने लगी। अगर बात की जाए फिल्म की तो फिल्म को रिलीज हुए आज 33 दिन पूरे हो चुके हैं, तो वही 34वें दिन रनिंग में थिएटर्स में चल रही है। तो वही बात की जाए फिल्म की 34 दिनों की टोटल इंडियन और world wide box office collection को लेकर, बता दें आपको कि फिल्म ने पहले ही दिन ऑल ओवर इंडिया से लगभग 40 करोड़ 10 लाख रुपए की ओपनिंग ली थी, जो कि समझो तो 80 करोड़ वाली मूवी के लिए हिस्टोरिकल शुरुआत कह सकते हैं। इस तरह फिल्म लगातार बॉक्स ऑफिस पर अपनी धुआंधार कलेक्शन जारी रखी और फिल्म ने अपनी शुरुआती 32 दिनों में ही लगभग 515 करोड़ अट्ठावन लाख रुपए तक की कलेक्शन कर चुकी थी। तो वही वर्ल्ड वाइड कलेक्शन के मामले में फिल्म ने 32 दिनों में लगभग छह सौ चौहत्तर करोड़ रुपए तक की कलेक्शन कर चुकी थी। और इसी तरह बता दें कि फिल्म ने 33वें और 34वें दिन भी बॉक्स ऑफिस पर अपनी जबरदस्त पकड़ बनाए रखी है। जी हाँ, जहां 33वें दिन फिल्म ने लगभग 60 लाख रुपए की शानदार कलेक्शन कर दिखाई, तो वही 34वें दिन यानी आज ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर अपनी ताबड़तोड़ पकड़ बनाए रखी और आज भी ये फिल्म बॉक्स ऑफिस को फाड़ रही है, क्योंकि जहां मॉर्निंग समय फिल्म का ऑक्यूपेंसी रेट लगभग 10 से 11 परसेंट के बीच देखने को मिली और शायद रात के शो तक फिल्म की ऑक्यूपेंसी रेट जो है लगभग 20 परसेंट से भी ज़्यादा ही देखने को मिल सकती है, जिससे अभी तक की मिली रिपोर्ट की माने तो ये फिल्म आज के दिन ऑल ओवर इंडिया से लगभग 55 लाख रुपए तक की कलेक्शन करती दिखाई दे सकती है। और इसी के साथ फिल्म की चौंतीस दिनों की टोटल इंडियन नेट कलेक्शन लगभग पाँच सौ सोलह करोड़ तिहत्तर लाख रुपए के अराउंड देखने को मिल सकती है। तो वही इस चौंतीस दिनों की दुनिया भर से हुई कलेक्शन लगभग छह सौ पचहत्तर करोड़ पचास लाख रुपए के आसपास देखने को मिल सकती है। वैसे गदर टू फिल्म आपको कैसी लगी और आपको क्या लगता है गदर टू फिल्म पठान के रिकॉर्ड को तोड़ पाएगी या नहीं, हमें अपनी राय कमेंट में ज़रूर बताएं। बाकी फिल्मों से रिलेटेड ऐसे ही अपडेट पाने।